तो यार हमारा DSA course स्टार्ट हो चुका है, आप लोगों की फुल पावर मोटिवेशन देखने को मिल रही है कमेंट सेक्शन के अंदर, लेकिन मजा जब ही आएगा जब ये मोटिवेशन ना एंड तक रहेगी। तो उसी के कुछ उपाय ढूंढने वाले हैं इस वीडियो में। देखो पहली चीज़, कल मेरे से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए कि भैया कौन सी लैंग्वेज रहने वाली है, C plus plus, Java, Python में से, देन हिंदी या इंग्लिश, देन हम लोग अपडेट्स कैसे देंगे, देन हम लोग कॉन्टेस्ट कैसे ऑर्गेनाइज कराएंगे, live sessions कैसे होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस थे। तो सभी का आंसर करते हैं एक एक करके। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मेरे को लगी कि there should be a way of communicating, आप लोगों से बातचीत करने का एक तरीका होना चाहिए। अब मैं लेक्चर्स अपलोड करता रहूँ, क्या पता आप लोग देख पाएँ उसको ना देख पाएँ, आपसे मिस हो जाएँ वो लेक्चर्स, आपको कुछ सजेशन देना हो, मेरे को कुछ पोल्स कराना हो। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, जो लोग भी रेगुलरली फॉलो करेंगे ना इन लेक्चर्स को, मैं उनके लिए कुछ पक्का से गिव अवे रखूंगा ताकि सबकी मोटिवेशन बनी रहे साथ ही साथ। और डेली आप लोगों को अपडेट्स भी करूंगा कि यार लेक्चर आ गया, जाकर के देख लो, कोई डाउट्स वगैरह होंगे तो डिस्कस कर लेंगे, कोई फीडबैक्स होंगे तो दोबारा रिकॉर्ड कर लेंगे लेक्चर को, अगर बड़ा-, बढ़िया नहीं लगा, मज़ा नहीं आया तो दोबारा से रिकॉर्ड कर लेंगे। तो साथ ही साथ डिस्कशंस भी होते रहें। इसके लिए हमें चाहिए एक कम्युनिटी, ठीक है। दो ऑप्शन है अपने पास, पहला ऑप्शन है अपना टेलीग्राम, दूसरा ऑप्शन है अपना Instagram. अब टेलीग्राम मैं ऑलरेडी पुराने वाले चैनल के लिए चला रहा हूँ, तो इसीलिए मैं दोनों को मिक्सअप नहीं करना चाहता, तो टेलीग्राम उसके लिए छोड़ देते हैं। हम लोग कम्युनिकेट करेंगे, आपस में बातचीत करेंगे, live sessions करेंगे और पोल्स वगैरह करेंगे Instagram पे। तो वैसे मैं Instagram फॉलो करने के लिए बोलता नहीं हूँ, मेरे हैं ही ऑलरेडी बहुत कम फॉलोअर, लेकिन अब जाकर के आप लोग इसको फॉलो कर दो, क्योंकि इन तीन महीने में हम लोग जो भी करेंगे सबकी अपडेट आपको Instagram पे मिलेगी फॉर DSA course, ठीक है। DSA course के रिगार्डिंग जो भी अपडेट होगी, जो भी वीडियो पुश होगी, जो भी आप लोगों से फीडबैक लिया जाएगा या जो भी डिस्कशंस होंगे, एंड, uh, मैं संडेज को या सैटरडेज को ना आप लोगों से आपस में बात करने के लिए वो इंस्टा लाइव्स होते हैं ना, वो कर लिया करूंगा। बहुत ही बढ़िया मीडियम है, मतलब मेरे को ईजी टू यूज़ लगता है और सभी लोगों के पास होता है फ़ोन में। तो डेली लोग चेक करेंगे कि हाँ भैया ने लेक्चर डाल दिया, जा करके लेक्चर देख लेंगे, तो मिस नहीं होंगे लेक्चर्स आप लोगों से। इसीलिए Instagram पे हम लोग ये करने वाले हैं तीन महीने के लिए, तो आप लोग जा करके फॉलो कर लेना, दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ठीक है, वहां पर जाकर के सर्च करके फोन उठाओ और फॉलो कर लो। अब दूसरी चीज कि यार नोटिफिकेशंस, नोटिफिकेशंस यूट्यूब पता नहीं भेजता है या नहीं भेजता। कल मैंने एक वीडियो अपलोड करी थी तो उस पर काफ़ी, मतलब इनिशियली काफ़ी कम लोगों के पास नोटिफिकेशन गई उस चीज़ की, ठीक है। पूरा नया वाला जो चैनल है DSA का, उस पर एक वीडियो ऑलरेडी कल आ चुका है छः बजे, एक और वीडियो आज छः बजे आने वाला है, एंड कंसिस्टेंटली हर दिन छः बजे वीडियोस आएंगे, लेकिन नोटिफिकेशन नहीं जाता लोगों के पास। तो एक काम करना, नोटिफिकेशन बेल आइकन जो होता है ना, वो क्लिक कर लेना, नए वाले चैनल का भी और इस वाले चैनल का भी। अब इस वाले चैनल पे क्या आने वाला है उसके बारे में बता देता हूं मैं। तो यार अभी प्लेसमेंट सीजन आने वाला है, तो मेरा फोकस सिर्फ यही है कि आप लोगों को प्लेसमेंट से रिलेटेड बहुत ही अच्छा अच्छा मटेरियल दे दिया जाए, ताकि आप लोग तैयारी कंफर्टेबली कर ली जाए। बीच बीच में कुछ मोटिवेशन वाली वीडियो डालनी है तो वो भी डाल देंगे, लेकिन मेन एम रहेगा आप लोगों के पास मटेरियल प्रोवाइड करवाना। तो मैं अभी तीन शीट्स पे काम कर रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट शीट्स हैं, वो सब्जेक्ट्स की शीट हैं, उसमें पूरा डिटेल्ड में एक एक टॉपिक वाइज उसको ब्रेक करके उसका एक पढ़ने वाला रिसोर्स और एक देखने वाला रिसोर्स दे दिया है। मतलब एक यूट्यूब वीडियो दे दी है देखने के लिए और एक रीड करने वाला रिसोर्स दे दिया है। कुछ कुछ लोग होते हैं रीडिंग में इंटरेस्ट होता है, कुछ कुछ लोग होते हैं पढ़ने में इंटरेस्ट होता ही नहीं है, वॉच करने में इंटरेस्ट होता है। तो दोनों को ही यहाँ पर सेटिस्फाई कर दिया है, कहीं से भी आप लोग पढ़ सकते हैं। तो ऐसे ही तीनों सब्जेक्ट्स का ब्रेक डाउन करके दे दिया ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो फालतू में इधर उधर से सर्च करने में, ठीक है। तो ये बहुत जल्दी आने वाले हैं शीट्स। देन प्रोजेक्ट्स के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन आने वाली है, तो बहुत कुछ आने वाला है इस चैनल पे भी regarding in this placement season. तो यहाँ पर भी आप लोग बेल आइकन दबा लेना, ठीक है। इन तीन महीने के लिए ये आप चीज़ें फॉलो कर लो तो आप लोगों के पास अपडेट्स रहेंगे। तो यार डीएसए हो जाता है, सब्जेक्ट्स हो जाते हैं, प्रोजेक्ट्स रह जाते हैं, तो उसको भी हम लोग ट्राई करेंगे कवर करने का। अभी के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक पीडीएफ प्रोवाइड कर दी है, big shout out to Crio dot do for the PDF. Mini projects हैं उसके अंदर, छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हैं, जाकर के आप लोग देख सकते हैं, स्टेप्स लिखे हुए हैं प्रोजेक्ट्स के, कैसे बनाना है उसको ट्राई कर लो इंप्लीमेंट करने का। इजी इजी टेक है, आप लोग टेक सीख सकते हैं, ठीक है। और आप लोगों को बिल्कुल स्क्रैच से सीखनी है डेवलपमेंट अच्छे तरीके से, then Crio dot do is the best platform, जहां पर एक्सपीरियंस बेस्ड लर्निंग होती है। मतलब आप लोगों को ना प्रोजेक्ट्स पे, असली प्रोजेक्ट्स पे, मतलब जिस तरीके के हम लोग प्रोजेक्ट करते हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, उन्हीं तरीके के प्रोजेक्ट्स पे काम करा के स्किल्स डेवलप कराई जाती हैं। तो at the end of the program आपके पास रिज्यूमे के लिए बहुत अच्छे प्रोजेक्ट्स होते हैं और आपका स्किल सेट जो है बहुत ही स्ट्रांग हो चुका होता है। तो डेवलपमेंट के लिए I would recommend Crio dot do, किसी को अगर स्क्रैच से सीखना है तो। तीन प्रोग्राम है, full stack development, back end development and fellowship. Fellowship program placement guarantee वाला प्रोग्राम होता है और प्लेसमेंट की गारंटी मिलती है। लॉन्गर प्रोग्राम है रिलेटिवली। बाकी फुल स्टैक डेवलपमेंट में आप लोगों को H T M L, C S S, JavaScript, React सब कुछ सिखाया जाता है। बैक एंड डेवलपमेंट में आप लोगों का जो मेन फ्रेमवर्क है that will be Spring Boot. Spring Boot काफी फेमस है। अगर आप लोगों को डेवलपमेंट्स कैसे सीखनी है then Crio dot do पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। अब यार एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भैया ये कोर्स है इसकी लैंग्वेज क्या रहेगी, तो लैंग्वेज मैंने रखी हुई है इंग्लिश। वाई? बिकॉज मेरे को आपको प्लेसमेंट रेडी करना है। डीएसए तो मैं आपको सिखा दूंगा, हिंदी में भी सिखा दूंगा, किसी भी लैंग्वेज में सीख जाओगे आप डीएसए, लेकिन इंटरव्यूअर से बात करनी पड़ेगी सिर्फ इंग्लिश में। That's why I am teaching in English, ताकि आप लोग जो इनपुट लो उसी को आउटपुट दे सको, ठीक है। आप लोगों की थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छी खासी फॉर द प्लेसमेंट सीजन। अब दूसरी चीज़, कोडिंग लैंग्वेज कौन सी रहेगी, तो कोडिंग लैंग्वेज में मेरे को पहले ही बहुत परेशानी हो चुकी है बंदों को यार, आधे बंदों को सी प्लस प्लस नहीं आती, जावा नहीं आती, पाइथन नहीं आती, मतलब मिक्सअप हो जाता है। दैट्स वाई इस बार मैंने तीनों ही लैंग्वेज कवर कर दी हैं, C plus plus, Java, Python, तीनों में कोड मिलेंगे आपको। मैं एक programming language में कोड कर रहा हूँ वीडियो में, लेकिन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सभी के लिंक मिल जाएंगे, C plus plus, Java and Python, तीनों के ही लिंक मिल जाएंगे। तो जो भी आप लोग सामने देखेंगे कि भैया सी प्लस प्लस में कोड हो रहा है या जावा में कोड हो रहा है, तो आपको देख के नीचे पता चल जाएगा कि हाँ इसका corresponding C plus plus code क्या है या इसका कॉरस्पॉन्डिंग जावा कोड क्या है, ठीक है। So don't worry about that, बिल्कुल इसके बारे में टेंशन मत लेना। अब आप लोग सीधे जाकर के कोर्स को फॉलो करने लग जाओ और जो आपको तीन चीज़ें बताई गई हैं Instagram पे फॉलो कर देना, देन बेल आइकन दबा देना। ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तीन महीने के लिए तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें कर लो, बाकी फिर आपकी मर्जी है, अनफॉलो अनफॉलो कर देना, जो भी करना है कर देना, लेकिन तीन महीने के लिए ये चीज़ कर लो एंड प्लेसमेंट्स क्रैक कर लो। Let us meet in the next video. जब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना, शेयर वेयर कर देना, इन्फॉर्मेशन हर जगह स्प्रेड कर दो, ठीक है। हम लोग मिलते हैं डीएसए वाले कोर्स में, आज छः बजे भी वीडियो आएगी, ठीक है। Bye bye.